दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि महेंद्र सिंह धोनी ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा कर दी है और इसी के साथ अब टीम इंडिया में एक विशेष विकेट कीपर की तलाश शुरू हो चुकी है। बता दें कि अब तक ऋषभ पंत, केएल राहुल और संजू सैमसन जैसे खिलाड़ियों को अब तक आजमाया जा रहा था, लेकिन इनमें से किसी भी खिलाड़ी का प्रदर्शन कुछ खास नहीं रहा और यही कारण है कि अब बीसीसीआई ipl 2020 के दौरान टीम इंडिया के लिए एक अतिरिक्त विकेट कीपर की तलाशने की कोशिश करेगी। वहीं दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसे खिलाड़ी के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे बीसीसीआई टीम इंडिया में जल्द ही बतौर विकेट कीपर शामिल कर सकता है। बता दें कि ये खिलाड़ी ना तो ऋषभ पंत है ना ही केएल राहुल है। दोस्तों, ये खिलाड़ी कोई और नहीं बल्कि झारखंड के ही युवा विकेट कीपर बल्लेबाज ईशान किशन है, जो कि अंडर 19 वर्ल्ड कप में टीम इंडिया के कप्तानी भी कर चुके हैं। दोस्तों, बता दें कि Ishan Kishan Indian domestic T twenty cricket में लगातार दो मैचों में दो शतक जड़ने वाला एकमात्र बल्लेबाज है। दोस्तों, अपने छोटे कद के बावजूद ईशान किशन लंबे लंबे छक्के लगाने में भी माहिर है। ईशान किशन आईपीएल में सबसे पहले गुजरात लायंस की ओर से खेलते हुए दिखाई दिए थे, जहां उन्होंने अपनी छोटी-छोटी पारियों से दर्शकों का दिल जीत लिया था। उसके बाद उन्हें आईपीएल की सबसे सफल टीमों से एक मुंबई इंडियंस ने खरीदा और वो पिछले दो वर्षों से इस टीम का हिस्सा है, जहां वो लगातार दर्शकों का दिल जीत रहे हैं। बता दें कि ईशान किशन आईपीएल में सुनील नारायण जैसे अंतर्राष्ट्रीय गेंदबाजों की धुनाई कर चुके हैं। हालांकि दोस्तों, ईशान किशन को बीसीसीआई कई बार नज़रअंदाज कर चुका है, लेकिन अब अगर आईपीएल में उनका प्रदर्शन ठीक रहा तो बीसीसीआई उन्हें टीम इंडिया में जरूर शामिल करेगी। वैसे दोस्तों, आपकी क्या राय है, क्या ईशान किशन को विकेट कीपर बनाना चाहिए या नहीं चाहिए? आप लोग मुझे comment बॉक्स में comment करके अपना राय ज़रूर बताएं। सो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया हो। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे और आपके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सो दोस्तों, मिलता हूँ नेक्स्ट एक्साइटिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।